हेलो दोस्तों, मैं रूपेश सिंह Real Concept में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बहुत ही ज़बरदस्त और बेहतरीन और शानदार होंगे और आप सभी लोग ज़बरदस्त तरीके से अपनी तैयारी कर रहे होंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरुआत करते हैं। आज के दिन का सेशन बहुत ही ज़बरदस्त और बेहतरीन होने वाला है और बहुत ही कॉन्सेप्चुअल टॉपिक है। आपको शुरू से लेकर जो है अंत तक मेरे साथ बने रहना है और सेशन को मिस नहीं करना है। अगर आप देखिए फ्रेंड्स, आप लोग शुरू से लेकर अंत तक बने रहेंगे, एक एक कॉन्सेप्ट अगर आपका क्लियर हो जाएगा तो बड़े आसानी से आप लोग क्वेश्चन को बना लेंगे। क्लियर है? तो चलिए, हमारे साथ जुड़ चुके हैं Ritu Kanaujia, good evening. UP, good evening, good evening भाई सभी लोग। प्रीति कुमारी, चलिए, निशा राजपूत बिहारी, चलिए स्टार्ट करते हैं आज के दिन का ज़बरदस्त और बेहतरीन सेशन। तो चलिए शुरू करेंगे। और सबसे पहले देखिए, आप लोगों को कॉन्सेप्ट को ध्यान से समझना है और कॉन्सेप्ट समझने के बाद बेहतर तरीके से क्वेश्चन को करना है। तो चलिए एक बार आप सभी लोग सेशन को अपने दोस्तों के साथ, अपने मित्रों के साथ ज़बरदस्त तरीके से शेयर कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। फिर शुरुआत करते हैं आज के दिन का सफ़र। सबसे पहले हम लोग कॉन्सेप्ट समझेंगे, कॉन्सेप्ट समझने के बाद क्वेश्चन करेंगे। तो चलिए, जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं कि आज मैं शुरू करने वाला हूं आप सभी लोगों के लिए यहाँ पे रेलगाड़ी। तो चलिए रेलगाड़ी शुरू करेंगे आप सभी लोगों के लिए यहाँ पे। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको हर एक कॉन्सेप्ट को ध्यान समझना है। सबसे पहला कॉन्सेप्ट कह रहा है जब ट्रेन एक खंभे और आपसे कह रहा है स्थिर व्यक्ति और वृक्ष को पार करती है, यानी when a train passes pole stationary person और ट्री को जब पार करेगी तब। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने मान लिया कि ये देखिए आप लोगों की एक ट्रेन है। क्या है फ्रेंड्स, ये आप सभी लोगों की एक यहाँ पे ट्रेन है और ये देख सकते हैं कि ये ज़बरदस्त और बेहतरीन और शानदार तरीके से आप लोगों की ट्रेन है। और ट्रेन की लंबाई को मैंने एल मान लिया फ्रेंड्स और स्पीड को मैंने क्या मान लिया, एस है। और यहाँ पे एक कोई बंदा है, यहाँ पे कोई एक पर्सन है और ये ट्रेन देखिए फ्रेंड्स इस पर्सन को कब पार करेगी, जब ये वाली कंडीशन फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से बन जाएगी, यानी पर्सन आप सभी लोगों का यहाँ पे रहेगा या वृक्ष रहेगा या कोई खंभा रहेगा और ये ट्रेन आप लोगों की इधर आ जाएगी, यानी ये ट्रेन आपकी इधर से यहाँ पे आ जाएगी। इसकी लंबाई को एल माना है और स्पीड को मैंने एस माना है। तो आप देख सकते हैं आप सभी लोग फ्रेंड्स यहाँ पे जो है ये जो ट्रेन का ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा, यानी ये वाला पॉइंट कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे। यानी ट्रेन अपने हर एक बिंदु के बराबर क्या करेगी, इस पर्सन को पार करेगी, यानी ये कह लीजिए कि अपनी लंबाई के बराबर पार करेगी। तो अगर हम यहां से समय की बात करें, देखिए फ्रेंड्स यहां ट्रेन की लंबाई का मतलब दूरी से है, इस बात का ध्यान देना, यानी किससे है फ्रेंड्स, डिस्टेंस से है। तो यानी समय बराबर हो जाएगा, आप सभी लोगों का हम बात करते हैं तो टाइम बराबर क्या हो जाएगा, एल अपान एस, यानी समय बराबर होता है दूरी बटे चाल। यहाँ पे कुछ बातें और ध्यान से समझना है। एक बात का हमेशा ध्यान देना आप लोगों को, देखिए फ्रेंड्स एग्जाम में लंबाई को हमेशा जो है मीटर में देगा। एग्जामिनर क्या करता है, लंबाई को हमेशा मीटर में देगा और आप सभी लोगों का जो स्पीड है इसको हमेशा किसमें देता है फ्रेंड्स, मोस्ट ऑफ केस में 99% केस क्वेश्चन में देखेंगे कि आपको किलोमीटर पर आवर में देगा। किसमें देगा, किलोमीटर पर आवर में देगा और इसको आपको कन्वर्ट करना है मीटर प्रति सेकंड में। अब दो बातें मैं बहुत ही महत्वपूर्ण बताने वाला हूं, आपको ध्यान समझना है। सबसे पहला पॉइंट आपको फ्रेंड्स ये ध्यान देना है कि जब आपको कभी भी किलोमीटर पर आवर में दिया रहे और आप सभी लोगों को फ्रेंड्स कन्वर्ट करना रहे, क्या करना रहेगा, कन्वर्ट करना रहेगा इसको मीटर प्रति सेकंड में। किसमें बदलना रहेगा, देखिए फ्रेंड्स जब कभी भी आपको किलोमीटर पर आवर में दिया रहेगा, कन्वर्ट करना रहेगा मीटर प्रति सेकंड में, तो हमेशा ध्यान देना किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, पाँच बटे अठारह से मल्टीप्लाई कर देंगे। उसके बाद अगर हम बात करते हैं दूसरे कॉन्सेप्ट की बात करते हैं, जब कभी भी आपको मीटर प्रति सेकंड में दिया रहेगा और आपको देखिए फ्रेंड्स कन्वर्ट करना रहेगा किलोमीटर पर आवर में, किसमें कन्वर्ट करना रहेगा, किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करना रहेगा, तो हमेशा किससे मल्टीप्लाई करेंगे, एट्टीन अपान फाइव से। किससे मल्टीप्लाई करेंगे फ्रेंड्स, एट्टीन अपान फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स ध्यान से समझिएगा, अब हमने कहा फ्रेंड्स एट्टीन अपान फाइव से, बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन होता है यहाँ पे, तो हमेशा ध्यान देना फ्रेंड्स जब कभी भी मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना है तो मीटर छोटा होता है इसलिए छोटी डिजिट को ऊपर रखेंगे, और यहाँ पे जब मीटर पर सेकंड में दिया है कन्वर्ट करना रहेगा किलोमीटर पर आवर में, तो किलोमीटर बड़ा होता है इसलिए बड़ी डिजिट को ऊपर रखेंगे। बड़ी डिजिट को क्या करेंगे फ्रेंड्स, ऊपर रखेंगे। उसके बाद अगर हम आगे आप सभी लोगों से बात करते हैं तो ये ध्यान देना, अगला पॉइंट ध्यान देना फ्रेंड्स, इसमें हमेशा आंसर सेकंड में ही आएगा, आंसर हमेशा सेकंड में आता है, छोटे में आंसर आएगा, कभी आप सभी लोगों का घंटे और मिनट में आंसर नहीं आता है, ये भी बात आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। तो क्या फ्रेंड्स आप सभी लोग इतने जितने मैंने पॉइंट बताए क्या सारी चीज़ें क्लियर हो गई हैं, एक एक पॉइंट यानी हर एक कॉन्सेप्ट को मैं बेहतरीन तरीके से समझाने वाला हूँ, इस बात का ध्यान देना फ्रेंड्स। जितना लोग फ्रेंड्स पेड कोर्स पढ़ाते हैं उससे कहीं ज़्यादा मैं यहाँ पे आप लोगों को एक्सप्लेन करने वाला हूँ। चलिए हाँ आगे बढ़ेंगे अगले कॉन्सेप्ट की तरफ और अगला कॉन्सेप्ट ध्यान समझेंगे कि क्या है। अब देखिए फ्रेंड्स अगले कॉन्सेप्ट की तरफ हम यहाँ पे चलते हैं और अगला कॉन्सेप्ट यहाँ से ध्यान समझते हैं आप सभी लोगों के लिए, यहाँ पे ध्यान समझिएगा। अगला कॉन्सेप्ट कहता है फ्रेंड्स जब ट्रेन जो है एक टनल या प्लेटफॉर्म को पार करती है, यानी कह लीजिए या एक सुरंग को या प्लेटफॉर्म को पार करेगी, when a train passes a platform or a tunnel. देखिए फ्रेंड्स हमने मान लिया कि ये आप लोगों की एक ट्रेन है, आप सभी लोगों की देखिए फ्रेंड्स ये आपकी क्या है, एक ट्रेन है यहाँ पे, और हमने मान लिया कि देखिए फ्रेंड्स ट्रेन की लंबाई क्या है, L1 है, और इसकी स्पीड कितना है, S है, यही है। और देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका एक टनल है, यानी एक सुरंग है, तो एक ये आपकी क्या हो गई फ्रेंड्स, यहाँ पे एक सुरंग हो गई, और सुरंग की लंबाई को हमने कितना मान लिया, L2 है। सुरंग की लंबाई कितना है, L2। अब देखिए फ्रेंड्स ये रेलगाड़ी सुरंग को कब पार करेगी, जब देखिए फ्रेंड्स ये वाली कंडीशन कुछ इस तरीके से बन जाएगी, यानी सुरंग कुछ इस तरीके से हो जाएगी जिसकी लंबाई को मैंने L2 माना है, और आपकी रेलगाड़ी देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप लोगों की आ जाएगी, और ये रेलगाड़ी की लंबाई को मैंने L1 माना है और इसकी स्पीड को मैंने क्या माना है फ्रेंड्स, यहाँ पे S माना है। तो देखिए फ्रेंड्स रेलगाड़ी अपनी लंबाई और प्लेटफॉर्म की लंबाई के योगफल के बराबर जो है पार करेगी, तो यानी यहां से समय बराबर आप सभी लोगों का हो जाएगा फ्रेंड्स यहां से L1 plus का L2 और अपान क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, यस हो जाएगा कि नहीं, तो आप लोग कहेंगे हाँ बिल्कुल सर हो जाएगा, यानी T बराबर हो जाएगा फ्रेंड्स यहां से L1 plus L2 अपान क्या हो जाएगा S। क्लियर हो गई बातें? हाँ चलिए कोई दिक्कत नहीं है। आप लोगों को कॉन्सेप्ट, हर एक कॉन्सेप्ट को बेहतरीन और जबरदस्त तरीके से समझते चलना है। उसके बाद आप क्वेश्चन खुद ही बना लेंगे और मुझे बताने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन ध्यान से समझेंगे कि क्या कह रहा है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स आप लोगों से अगला क्वेश्चन आप लोगों से क्या कह रहा है यहाँ पे अगला देखिए, सॉरी यहाँ पे अगला कॉन्सेप्ट समझेंगे कि जब ट्रेन, देखिए फ्रेंड जब ट्रेन चलते हुए व्यक्ति को पार करती है, यानी देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे दो कंडीशन बनेगी। जब ट्रेन चलते हुए व्यक्ति को पार करेगी तो एक पहला कंडीशन बनेगा फ्रेंड्स इन सेम डायरेक्शन, यानी जब सेम ही दिशा में जाएंगे, क्या जाएंगे फ्रेंड्स, जब सेम ही दिशा में जाएंगे इन सेम डायरेक्शन, और एक दूसरी कंडीशन बनती है फ्रेंड्स इन अपोजिट डायरेक्शन, एक दूसरी कंडीशन बनती है इन अपोजिट डायरेक्शन। और ध्यान से दोनों समझिएगा, यानी जब दोनों विपरीत दिशा में फ्रेंड्स जाएंगे तब क्या कंडीशन होगी, ये दोनों कंडीशन आप लोगों को समझना है। जब एक ही दिशा में जाएंगे फ्रेंड्स और जब विपरीत दिशा में जाएंगे, इस बात का ध्यान देना इन अपोजिट डायरेक्शन, यहाँ पे थोड़ा सा समझिएगा, इन अपोजिट जो है डायरेक्शन, क्लियर है। अब चलिए ध्यान से फ्रेंड कॉन्सेप्ट को आप सभी लोग यहाँ पे समझेंगे। अब देखिए फ्रेंड सेम डायरेक्शन की बात करते हैं तो जैसे मान लीजिए ये आपकी रेलगाड़ी है, ये आपकी क्या है, रेलगाड़ी है, इसकी लंबाई को मैंने क्या मान लिया L, और देखिए फ्रेंड्स मैंने इसकी स्पीड को कितना मान लिया है S1, इसकी स्पीड को मैंने मान लिया S1, इसी दिशा में जा रही है। और एक पर्सन है फ्रेंड्स, ये एक पर्सन यहाँ पे इसी दिशा में सेम ही डायरेक्शन में चल रहा है और इसकी स्पीड को मैंने मान लिया S2। तो अब ये रेलगाड़ी फ्रेंड्स इस पर्सन को अपनी लंबाई के योगफल के बराबर पार करेगी, तो यानी यहाँ से T बराबर हो जाएगा L अपान S1 माइनस का क्या हो जाएगा S2। लेकिन एक हमेशा बात बात ध्यान रखना friends, S1 is greater than क्या होगा S2, यानी ये ट्रेन व्यक्ति को तभी पार करेगी जब इस ट्रेन की चाल क्या होगी, व्यक्ति की चाल से ज्यादा होगी। ये बात भी आपको ध्यान से समझना है।
इन अपोजिट डायरेक्शन की बात करते हैं तो फ्रेंड्स जैसे मान लीजिए ये आप लोगों की ट्रेन है, ये क्या है फ्रेंड्स आप सभी लोगों की जबरदस्त और बेहतरीन तरीके तरीके से क्या है आपकी ट्रेन है। इसकी लंबाई को L मान लिया, स्पीड को मैंने S1 मान लिया, इस दिशा में जा रही है। एक दूसरा पर्सन है, दूसरा बंदा है जो इधर से इस दिशा में आ रहा है, इसकी स्पीड को मैंने कितना मान लिया S2। तो अब देखिए ये जो है ये रेलगाड़ी पर्सन को क्या कब पार करेगी, अपनी लंबाई के बराबर पार करेगी। तो यानी यहाँ से समय बराबर आप सभी लोगों का हो जाएगा फ्रेंड्स, यहाँ से L अपान क्या हो जाएगा friends S1 plus S2। जब अपोजिट डायरेक्शन में चलेंगे क्या हो जाएगा S1 plus S2 हो जाएगा। ये बात आप लोगों को ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन, अगले कॉन्सेप्ट की तरफ। ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ कि नहीं, चीजें बेहतर तरीके से समझ में आ रही हैं कि नहीं, एक बार आप सभी लोग जबरदस्त तरीके से कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। एक बार आग पूरी तरीके से फैला दीजिए पूरे यूट्यूब पर, एक बार बेहतरीन तरीके से, एक बार आप सभी लोग सेशन को जबरदस्त तरीके से लाइक जी। चलिए यस आगे बढ़ते हैं। चलिए अगले कॉन्सेप्ट की तरफ बढ़ेंगे। अगला कॉन्सेप्ट ध्यान समझिएगा कि आप सभी लोगों का क्या कह रहा है। अब यहाँ ध्यान समझेंगे कि अगला कॉन्सेप्ट क्या है। अगले कॉन्सेप्ट की तरफ चलेंगे। अगला कॉन्सेप्ट कह रहा है कि जब एक ट्रेन दूसरी ट्रेन को पार करती है। देखिए फ्रेंड्स इसमें कॉन्सेप्चुअल टॉपिक है, इस बात का ध्यान देना। जब तक कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर रहेगा आप लोग क्वेश्चन को नहीं बना पाएंगे, इसलिए हर एक कॉन्सेप्ट को ध्यान से समझना है। चलिए कह रहा है जब एक ट्रेन दूसरी ट्रेन को पार करती है तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ भी दो कंडीशन बनेगी। सबसे पहला कंडीशन बनेगा इन सेम डायरेक्शन। क्या बनेगा फ्रेंड्स? इन सेम डायरेक्शन। सबसे पहला कंडीशन बनेगा इन सेम डायरेक्शन, यानी जब एक ही दिशा में जाएंगे। एक दूसरी कंडीशन बनेगी आप सभी लोगों की इन अपोजिट डायरेक्शन। क्या बन जाएगा? इन अपोजिट डायरेक्शन, यानी जब विपरीत दिशा में जाएंगे। किसमें जाएंगे? इन अपोजिट डायरेक्शन, यानी विपरीत दिशा। इन अपोजिट डायरेक्शन यानी क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? विपरीत दिशा हो जाएगा। अब ध्यान समझिएगा, जब मान लीजिए एक ट्रेन है, ये एक ट्रेन है, इसकी लंबाई को L1 मान लिया, स्पीड को हमने S1 मान लिया। ये आप लोगों की क्या है फ्रेंड्स, एक रेलगाड़ी है, इसकी लंबाई को मैंने L1 मान लिया, स्पीड को S1। एक दूसरी ट्रेन यहाँ पे है, एक इस दूसरी ट्रेन को पार करेगी, इसकी लंबाई को L2 मान लिया और इसकी स्पीड को मैंने S2 मान लिया। अब दोनों सेम ही डायरेक्शन में इसी दिशा में जा रही हैं, तो ये रेलगाड़ी इसको कब पार करेगी? तो यानी अपनी लंबाई और इस रेलगाड़ी की लंबाई के योगफल के बराबर पार करेगी। तो यानी यहाँ से टाइम बराबर हो जाएगा आप सभी लोगों का L1 plus L2 अपान क्या हो जाएगा S1 minus का S2। बस आपको ध्यान देना है कि पहली वाली रेलगाड़ी की चाल जो है दूसरी वाली रेलगाड़ी की चाल से अधिक होगी, तभी पार करेगी, इस बात का ध्यान देना। चलिए।
उसके बाद आगे बात करते हैं in opposite direction. Opposite direction की बात करते हैं तो अब देखिए फ्रेंड्स अपोजिट डायरेक्शन में भी सेम ये दोनों ट्रेनें क्या होंगी, एक ट्रेन इधर से जाएगी, एक दूसरी ट्रेन इधर से आएगी। तो इसका मतलब यहाँ से समय बराबर टी बराबर हो जाएगा एल वन प्लस का क्या हो जाएगा फ्रेंड्स एल टू अपान क्या हो जाएगा S one plus S two हो जाएगा कि नहीं? तो आप लोग कहेंगे हाँ बिल्कुल सर हो जाएगा। तो यानी यहाँ से समय बराबर हो जाएगा L one plus L two upon S one plus क्या हो जाएगा एस टू हो जाएगा कि नहीं? तो आप लोग कहेंगे हाँ बिल्कुल सर हो जाएगा। यस। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले कॉन्सेप्ट की तरफ और हर एक कॉन्सेप्ट को ध्यान से समझते चलिएगा। अगला देखते हैं कॉन्सेप्ट आप सभी लोगों का क्या है। चलिए अगला कॉन्सेप्ट देखिए आप सभी लोगों से यहाँ पे क्या कह रहा है। अगला कॉन्सेप्ट कह रहा है कि जब एक ट्रेन, कह रहा है जब एक ट्रेन दूसरी ट्रेन में बैठे व्यक्ति को पार करती है, कह रहा है जब एक ट्रेन जो है दूसरी ट्रेन में बैठे पर्सन को पार करेगी तो भी यहाँ पे भी दो कंडीशन बनेगी फ्रेंड्स। एक सबसे पहला कंडीशन बनेगा इन सेम डायरेक्शन। क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? इन सेम डायरेक्शन, यानी जब दोनों एक ही दिशा में जाएंगी। एक दूसरी कंडीशन बनेगी फ्रेंड्स इन अपोजिट डायरेक्शन। अब बहुत सारे बच्चों को इस वाले कॉन्सेप्ट में होता है कंफ्यूजन। आज मैं वो सारे कंफ्यूजन आप सभी लोगों का दूर करने आया हूं फ्रेंड्स, और आप जबरदस्त तरीके से ऐसा कभी पढ़े नहीं होंगे, इस बात की भी गारंटी है। क्लियर है? तो चलिए यहाँ पे ध्यान समझिएगा फ्रेंड्स, आपका क्या हो जाएगा in same direction in opposite direction. देखिए फ्रेंड्स मान लीजिए ये आपकी एक ट्रेन है, सेम डायरेक्शन की बात करते हैं तो ये एक ट्रेन है, इसकी लंबाई को मैंने मान लिया L है। क्या है फ्रेंड्स? इस इसकी लंबाई को मैंने क्या मान लिया L1 है। क्लियर है? अब यहाँ पे देखिएगा दोनों एक ही दिशा में इसी दिशा में जाएंगे। एक दूसरी ट्रेन है, यहाँ पे एक दूसरी ट्रेन है और इसमें एक पर्सन यहाँ पे बैठा हुआ है, एक पर्सन बैठा है। इसकी स्पीड को S1 मान लेता हूँ, इसकी स्पीड को S2 मान लेता हूँ। और देखिए फ्रेंड्स इसकी जो है, इसकी जो लंबाई है, इसकी लंबाई को आप सभी लोग कितना मान लेंगे, चलिए इसकी लंबाई को L ही मानिए। अब यहां से देखिए समय बराबर क्या हो जाएगा, ये रेलगाड़ी, अब ध्यान समझिएगा कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, जब इस पर्सन को पार करेगी फ्रेंड्स तो इसकी लंबाई नहीं ऐड होगी, इस बात का ध्यान देना। T is equal, ये रेलगाड़ी अपनी लंबाई के योगफल के बराबर हो सकता है, यहाँ गार्ड बैठा हो या कह लीजिए कि ट्रेन का आप सभी लोगों का चालक हो, इस बात का ध्यान देना, यानी ट्रेन का ड्राइवर हो। तो यानी T बराबर हो जाएगा L upon S one minus क्या हो जाएगा S2, जहां S1 is greater than क्या हो जाएगा S2। ये भी आपको बात याद रखनी है। इन अपोजिट डायरेक्शन में आप सभी लोगों का हो जाएगा फ्रेंड्स T is equal हो जाएगा L अपान क्या हो जाएगा फ्रेंड्स S1 plus का क्या हो जाएगा S2 हो जाएगा कि नहीं? तो आप लोग कहेंगे हाँ बिल्कुल सर। तो चलिए फ्रेंड्स एक बार आप लोग जबरदस्त तरीके से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि सारे कॉन्सेप्ट आप लोगों को बेहतर तरीके समझ में आ गए क्लियर हो गए हैं। उसके बाद हम क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। जितना कॉन्सेप्ट था फ्रेंड्स मैंने डिस्कशन कर दिया है, क्योंकि अगर आपका कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर है तो फिर ये नाव धारा और रेलगाड़ी ऐसा टॉपिक है जिसके आप लोग क्वेश्चन नहीं बना पाएंगे। ओके चलिए, Prince Yadav good evening, good evening भाई। चलिए एक बार सेशन को आप लोग लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। चलिए यहाँ तक चीज़ें बेहतर तरीके से क्लियर हो गई हैं। अब आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन की तरफ और बेसिक से एडवांस लेवल तक चलेंगे, इस बात का ध्यान देना। तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप लोगों का क्वेश्चन आ चुका है जैसा कि स्क्रीन पर दिख रहा है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे टाइपिंग कुछ मिस्टेक हो गया है। क्वेश्चन कह रहा, चलिए मैं english में आपका सही है समझा देता हूँ। क्वेश्चन कह रहा है a train 150 metres long crosses a telephone pole in कह रहा है फ्रेंड्स 12 सेकेंड, यानी एक ट्रेन कह रहा है 150 मीटर लंबी है जो एक टेलीफोन यानी एक खंभे को 12 सेकंड में कह रहा पार करती है। Friends find the speed of the train, यानी आपको बताना है कि ट्रेन की चाल क्या होगी। थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, इसमें कुछ दिक्कत आ गई है लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, आप सभी लोगों को ये वाला ध्यान देना है। क्लियर है? चलिए मैंने हिंदी में क्वेश्चन समझा दिया है। Anoop Yadav good evening, good evening भाई। हाँ ये सवाल आप सभी लोगों से ध्यान समझिएगा, ऊपर वाला english वाला थोड़ा सा आप लोग फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा, सही है। ए ट्रेन 150 मीटर यानी हमने कहा एक ट्रेन 150 मीटर लंबी है और एक टेलीफोन खंभे को 12 सेकंड में पार करती है, तो ट्रेन की चाल आपसे पूछा गया है कि ट्रेन की चाल क्या होगी। चलिए नैना प्रिया गुड इवनिंग। हाँ हिंदी में मैंने दो बार बोल दिया है, आप लोग निश्चिंत रहिए, हिंदी में मैंने दो बार बोल दिया है। हाँ बिहार का फॉर्म आ चुका है, जबरदस्त तरीके से वीडियो आपको मिल जाएगी। हाँ चलिए अब देखिए फ्रेंड्स आपसे चाल पूछा है तो देखिए फ्रेंड्स स्पीड बराबर होता क्या है, स्पीड बराबर होता है आप सभी लोगों का डिस्टेंस अपान टाइम, यानी डिस्टेंस का मतलब यहाँ रेलगाड़ी की लंबाई से है। तो रेलगाड़ी की लंबाई कितना दिया है, 150 मीटर दिया है और आपको देखिए 12 सेकंड में पार करती है तो अपान 12। अब देखिए फ्रेंड्स जितने ऑप्शन हैं वो सारे किलोमीटर पर आवर में दिए हैं, इस बात का ध्यान देना, एग्जामिनर हमेशा यही करेगा। और इसको किलोमीटर दिए, देखिए फ्रेंड्स आपका मीटर प्रति सेकंड आ गया, किलोमीटर पर आवर में बदलना है तो इंटू अठारह बटे पाँच यानी इंटू एट्टीन अपान फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब इसको कैलकुलेट करेंगे, देखिए फ्रेंड छः से काटेंगे छः दूनी बारह और छः से काटेंगे कितना हो जाएगा छः तिरिक अठारह, फिर पाँच से काट देंगे फ्रेंड्स कितना हो जाएगा पाँच तिहाई पंद्रह यानी कितना हो जाएगा तीस, फिर दो से काटेंगे कितना हो जाएगा दो से काटेंगे पंद्रह, पंद्रह तिया कितना हो जाएगा फ्रेंड्स 45, यानी 45 किलोमीटर पर आवर ही क्या होगा फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। कितना हो जाएगा 45 किलोमीटर पर आवर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। हाँ चलिए, बहुत सारे बच्चे डी बता रहे हैं, गुड। हाँ डी ऑप्शन यानी 45 किलोमीटर पर आवर ही क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए हाँ आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन ध्यान समझते हैं कि क्या है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं फ्रेंड्स आप सभी लोगों का कि अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन आप सभी लोगों से अब बेहतर तरीके से दिख रहा है। क्वेश्चन आपसे कह रहा है फ्रेंड्स कि बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलने वाली 160 मीटर लंबी ट्रेन को एक बिजली के खंभे को पार करने में कितना समय लगेगा। तो जल्दी से फ्रेंड्स आप सभी लोग अब कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि जल्दी से कमेंट करिए कि इसका आंसर क्या होगा। हाँ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा आप लोगों को बताना है। एक बार आप सभी लोग जबरदस्त तरीके से चीजें बेहतर समझ में आ रही हैं तो एक बार हाँ 25 किलोमीटर पर आवर। अब इसमें टाइम बताना है, ध्यान समझिएगा। चलिए देखिए समय पूछा है तो समय देखिए, समय हमने कहा था फ्रेंड्स हमेशा सेकंड में पूछेगा, सारे ऑप्शन सेकंड में दिख रहे हैं। तो देखिए समय बराबर क्या हो जाएगा, समय आपका कितना हो जाएगा यहाँ से 160 मीटर दिया है। अब देखिए फ्रेंड्स समय बराबर हो जाएगा दूरी बटे चाल, यानी आपका हो जाएगा डिस्टेंस अपान स्पीड। ये 72 किलोमीटर पर आवर दिया है, इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे 5 अपान एट्टीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अब देखिए फ्रेंड्स 18 से काटेंगे, 18 चौके बहत्तर, पांच चौके कितना हो जाएगा फ्रेंड्स 20। अब 20 से इसको काट देंगे तो कितना हो जाएगा आप सभी लोगों का 0 से 0, दो अठे सोलह, यानी 8 सेकंड ही क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। ऐसा कौन सा ऑप्शन है, ए ऑप्शन दिख रहा है, यही इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। कितना हो जाएगा 8 सेकंड इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आप सभी लोगों से यहाँ पे क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन ध्यान समझते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ अगला क्वेश्चन ध्यान समझते हैं कि क्या कह रहा है। ये भी क्वेश्चन बड़ा ही जबरदस्त और बेहतरीन है। क्वेश्चन कह रहा है फ्रेंड्स एक ट्रेन जो बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही है, छत्तीस सेकंड में एक बिजली का खंभा पार करती है, तो आपसे कह रहा है फ्रेंड्स ट्रेन की लंबाई मीटर में क्या होगी। इस बार ट्रेन की लंबाई फ्रेंड्स आप लोगों से मीटर में पूछा गया है। किसमें पूछा गया है, मीटर में। चलिए हम्म अब ट्रेन की लंबाई को मीटर में बताना है तो कैसे करेंगे, अब ध्यान समझिएगा फ्रेंड्स आप सभी लोग। अब यहां से ट्रेन की लंबाई यानी एल, एल यानी देखिए फ्रेंड्स दूरी पूछा, डिस्टेंस बराबर क्या होता है फ्रेंड्स, दूरी बराबर होता है चाल गुणे समय, यानी स्पीड इंटू क्या होता है टाइम। अब बहत्तर किलोमीटर पर आवर दिया है, इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो कितना हो जाएगा फाइव अपान एट्टीन। और देखिए फ्रेंड छत्तीस सेकंड दिया है तो इंटू कितना कर देंगे छत्तीस, अठारह से काटेंगे अठारह दूनी छत्तीस, पाँच दूनी दस, बहत्तर गुणे दस कर देंगे, कितना हो जाएगा फ्रेंड्स आप लोगों का 720 मीटर। कितना आ जाएगा 720 मीटर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, यानी डी ऑप्शन ही क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। हाँ, कौन सा हो जाएगा फ्रेंड्स, डी ऑप्शन ही क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। तो I hope कि फ्रेंड्स आप लोग बातें यहाँ पे समझ गए होंगे। हाँ चलिए आप सभी लोग चीज़ें एक बार कमेंट करके बताइए कि यहाँ पर चीज़ें बेहतर तरीके समझ में आ गई। हाँ एट सेकेंड बहुत सारे बच्चे बताए थे। हाँ 720 मीटर, गुड, जबरदस्त तरीके से बताते रहिए। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन ध्यान समझेंगे कि क्या कह रहा है यहाँ पे। अगला क्वेश्चन आप सभी लोगों से कह रहा है फ्रेंड्स, एक चलती हुई रेलगाड़ी किसी 50 मीटर लंबे प्लेटफार्म को 14 सेकंड में और एक बिजली के खंभे को 10 सेकंड में पार करती है तो रेलगाड़ी की चाल किलोमीटर प्रति घंटे में क्या है। यानी कह रहा है a moving train crosses a platform 50 metres long in 14 second and an electric pole in 10 second, what is the speed in kilometre of the train. यानी आपसे स्पीड पूछा गया है। तो चलिए फ्रेंड्स इसको कैसे करेंगे आप सभी लोग बताइए। चलिए इसका आंसर क्या होगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। हाँ डी बहुत सारे बच्चे बता रहे हैं, गुड गुड भाई, बहुत बेहतरीन शानदार तरीके से ऐसे ही पढ़ते रहिए। देखिए जब आप सभी लोग बेहतर तरीके से चीज़ों को करते हैं तो फिर अच्छा लगता है। चलिए दीपक 20 सेकंड, हाँ इसका आंसर क्या होगा बताना है। हाँ चलिए इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे ध्यान समझिएगा। आपसे रेलगाड़ी की चाल पूछा है तो देखिए फ्रेंड चाल कैसे निकालेंगे। क्वेश्चन कह रहा है कि एक चलती हुई रेलगाड़ी किसी 50 मीटर लंबे प्लेटफार्म को 14 सेकंड में और कह रहा है बिजली के खंभे को 10 सेकंड में पार करती है तो रेलगाड़ी की चाल क्या होगी। अब देखिएगा फ्रेंड्स आपको कुछ करना नहीं है, जब कभी भी इस टाइप का सवाल आए आपसे स्पीड पूछा है तो चाल बराबर क्या होता है फ्रेंड्स आप लोगों का यहाँ से ध्यान समझिएगा, दूरी बटे समय, यही तो होता है। तो अब आप लोग इसको कैसे करेंगे, किलोमीटर पर आवर में बताना है। तो अब ध्यान से देखिएगा, चलते हुए प्लेटफॉर्म को 14 सेकंड में, बिजली के खंभे को 10 सेकंड में, तो इसका मतलब देखिए आपका कितना हो जाएगा 50 और बटे देखिए फ्रेंड्स इन्हीं दोनों के बीच का डिफरेंस लेंगे, 14 और 10 के बीच का डिफरेंस लेंगे कितना हो जाएगा 4। ये आप सभी लोगों का मीटर पर सेकंड में आ गया, किलोमीटर पर आवर में बदलना है तो किससे मल्टीप्लाई करेंगे 18 बटे पाँच से। अब देखिए फ्रेंड्स 5 से इसको काटेंगे तो कितनी बार चला जाएगा 10, कितनी बार चला जाएगा 10 हो जाएगा। 2 से काटेंगे देखिए फ्रेंड्स 2 दूनी 4 और 2 पंचे 10, 2 से काटेंगे 2 नौ अठारह, यानी 9 पचे कितना हो जाएगा फ्रेंड्स 45 किलोमीटर पर आवर ही क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी ऐसा कौन सा ऑप्शन है, डी ऑप्शन। डी ऑप्शन ही क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। हाँ बहुत सारे बच्चे 45 बता रहे हैं, बहुत शानदार और जबरदस्त तरीके से।
चलिए हाँ आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, हमने कहा था ना कि अगर आप लोग कॉन्सेप्ट को ध्यान से समझ लिए हैं तो इसका मतलब आप क्वेश्चन आप खुद से बना ले जाएंगे। हाँ चलिए बहुत बढ़िया, बहुत सारे बच्चे डी ऑप्शन बता रहे हैं, गुड। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन बहुत ध्यान समझिएगा कि क्या कह रहा है यहाँ पे। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है फ्रेंड्स, एक रेलगाड़ी प्लेटफॉर्म पर खड़े एक व्यक्ति को आठ सेकंड में पार करती है तथा कह रहा है कि दो सौ चौंसठ मीटर लंबे इस प्लेटफॉर्म को 16 सेकंड में पार करती है, तो रेलगाड़ी की लंबाई मीटर में ज्ञात करिए। तो जल्दी से जबरदस्त तरीके से लगाएंगे कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। चलिए आपसे पूछा है फ्रेंड्स रेलगाड़ी की लंबाई, जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। हाँ चलिए डी ऑप्शन बता रहे हैं बहुत सारे बच्चे। चलिए हाँ जबरदस्त बेहतरीन तरीके से बताते रहिए। और देखिए फ्रेंड्स आप लोग पढ़ाई पे फोकस करिए, आपस में ज़्यादा बातें नहीं, बात करने के लिए तो हमें बहुत समय मिल जाएगा, लेकिन पढ़ाई के समय पढ़ाई, इस बात का ध्यान देना। चलिए शुरुआत करते हैं, इस क्वेश्चन को ध्यान समझिएगा कि कैसे करेंगे। क्वेश्चन कह रहा है एक रेलगाड़ी प्लेटफॉर्म पर खड़े एक व्यक्ति को आठ सेकंड में। देखिए फ्रेंड्स आपसे क्या पूछा गया है कि रेलगाड़ी की लंबाई यानी लेंथ ऑफ क्या पूछा है, ट्रेन इन मीटर। मैंने रेलगाड़ी की लंबाई को एल मान लिया, क्या मान लिया, एल। और कह रहा फ्रेंड्स ये आठ सेकंड में पार करती है, किसमें पार करती है फ्रेंड्स, आठ सेकंड में यहाँ पे पार करती है। फिर कह रहा दो सौ चौंसठ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म, तो हमने कहा था फ्रेंड्स रेलगाड़ी अपनी लंबाई के बराबर और प्लेटफॉर्म की लंबाई के योगफल के बराबर पार करेगी। और कितना समय लग रहा है फ्रेंड्स, यहाँ से 16 सेकंड का समय इसको लग रहा है। तो आपसे कह रहा है रेलगाड़ी की लंबाई बताइए, यानी अब देखिए फ्रेंड्स इन दोनों के बीच का क्या लेंगे, डिफरेंस। इन दोनों के बीच का डिफरेंस लेंगे तो यानी डिफरेंस कितना हो जाएगा, एल से एल कैंसिल हो जाएगा, तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ से कितना हो जाएगा, दो सौ चौंसठ मीटर हो जाएगा। यही तो है क्योंकि मीटर में दिया है। और इनके बीच का डिफरेंस लेंगे कितना हो जाएगा, सोलह और आठ के बीच का डिफरेंस कितना हो जाएगा, आठ सेकेंड। अब देखिए फ्रेंड्स आठ सेकंड की ही वैल्यू क्या थी, एल थी, यानी कितना आ गया, मुझे आठ सेकंड की ही वैल्यू चाहिए थी, यानी कितना आ गया, दो सौ चौंसठ मीटर आ गया। यानी ए ही ऑप्शन क्या होगा, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, ए ऑप्शन ही क्या होगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। हाँ चलिए ए ऑप्शन ही क्या हो जाएगा फ्रेंड्स। इस जब कभी भी इस टाइप का सवाल आए फ्रेंड्स, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इस बात का ध्यान देना। आप हमेशा जो मैं तरीका बता रहा हूँ, जो मैं अप्रोच बता रहा हूँ, इससे करेंगे आप विद इन सेकंड में एग्जाम में क्वेश्चन कर ले जाएंगे।
चलिए हाँ आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन ध्यान समझेंगे कि क्या कह रहा है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे यहाँ पे। चलिए अगला क्वेश्चन ये भी बड़ा ही जबरदस्त बेहतरीन है। क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि a train takes 10 second to cross a pole and 20 second to cross a 200 metre long platform, what is the length of the train. Same उसी टाइप का सवाल है कि एक रेलगाड़ी एक खंभे को पार करने में 10 सेकंड लेती है और 200 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार करने में 20 सेकंड लेती है, तो रेलगाड़ी की लंबाई क्या है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा आप सभी लोग जबरदस्त तरीके से बताइए। मैं सेम इसी टाइप का एक सवाल अभी इसके जस्ट पहले बता चुका हूं, तो इसका आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट करिए। हाँ, सार ट्रिक से ही सारी चीजें देखिए, मैंने पूरा आप लोगों को जो है जितना कॉन्सेप्ट था मैंने आपको डिस्कशन कर दिया। अगर कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में है तो हर एक क्वेश्चन विद इन सेकंड में आप बना लेंगे, इस बात की गारंटी है एग्जाम में। चलिए हाँ, बहुत सारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। ये सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे दिख रहे हैं। हाँ, डी ऑप्शन बहुत सारे बच्चे बता रहे हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, इस टाइप का क्वेश्चन मैं करा चुका हूं, बहुत ही आसान भी है, ध्यान समझिएगा कैसे करेंगे। रेलगाड़ी की लंबाई को एल मान लिया और कह रहा एक खंभे को 10 सेकंड अपने लंबाई के योगफल के बराबर पार करेगी और 200 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म, यानी रेलगाड़ी अपनी लंबाई और आपसे कह रहा प्लेटफॉर्म की लंबाई के योगफल के पार बराबर पार करेगी, कितने समय में, 20 सेकंड में पार करेगी। अब देखिए फ्रेंड्स, हमने कहा इन दोनों के बीच का डिफरेंस ले लो। जैसे ही आप डिफरेंस लेंगे तो यहाँ से कितना हो जाएगा 200, एल से तो एल कैंसिल हो जाएगा ना, 200 की वैल्यू कितनी आ गई 10 सेकंड। इन दोनों के बीच का डिफरेंस लेंगे 10 सेकंड, और मुझे 10 सेकंड की ही वैल्यू चाहिए, 10 सेकंड की ही वैल्यू चाहिए, तो यानी कितना हो गया 200 मीटर, यानी डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। तो विद इन सेकंड में आपका आंसर आ जाएगा, इस बात का ध्यान देना। हाँ चलिए, बहुत सारे बच्चे डी बता रहे हैं क्योंकि मैं ये क्वेश्चन बता चुका था। अब आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स आपसे क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन कह रहा है 150 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी 500 मीटर लंबे पुल को पार करने में 30 सेकंड का समय लेती है, तो 370 मीटर लंबे एक प्लेटफॉर्म को पार करने में रेलगाड़ी कितना समय लेगी, ये आपसे पूछा गया है। तो चलिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन को लगाइएगा कि कैसे करेंगे आप लोग। चलिए जबरदस्त और बेहतरीन तरीके से आप सभी लोग फ्रेंड्स इस क्वेश्चन को लगाएंगे कि इसका आंसर क्या होगा। बड़ा ही बेहतरीन क्वेश्चन है। हाँ, बहुत सारे बच्चे 200 मीटर बता रहे थे, गुड। अब इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? हाँ, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा आप लोगों को बताना है।
चलिए ध्यान समझिए कैसे करेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ मुझे समय चाहिए, क्या चाहिए? समय। अब देखिए फ्रेंड्स आप सबसे लोग सबसे पहले देखा करिए क्वेश्चन में पूछा क्या है, चाहिए क्या, समय पूछा है। समय बराबर क्या होता है? दूरी बटे चाल, यानी डिस्टेंस अपान क्या होता है? स्पीड। अब देखिए फ्रेंड्स मुझे यहाँ से स्पीड चाहिए, क्या चाहिए? स्पीड चाहिए। तो स्पीड कैसे निकालेंगे फ्रेंड्स? स्पीड निकालने के लिए देखिए फ्रेंड्स कह रहा है 150 मीटर लंबी लंबी रेलगाड़ी 500 मीटर लंबे पुल को पार करने में 30 सेकंड का समय लेती है। जिसका मतलब अपने ये जो ये वाली जो पहला वाला केस है, ये रेल जो है आप लोगों की जो रेलगाड़ी है ये लंबे पुल को यानी अपनी लंबाई और पुल की लंबाई के योगफल के बराबर पार करेगी। 500 में 150 जोड़ देंगे कितना हो जाएगा? 650। टोटल दूरी कितना हो जाएगा? 650। स्पीड बराबर डिस्टेंस अपान टाइम यानी कितना हो जाएगा? यहां से 30 हो जाएगा। क्लियर है? तो इसका मतलब देखिए फ्रेंड जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा तो पैंसठ बटे कितना हो जाएगा? तीन। आपका क्या हो गया? मीटर प्रति सेकंड आ गया। कितना आ गया? पैंसठ बटे तीन मीटर प्रति सेकंड होगा। पाँच एक छः, साढ़े छः सौ बटे कितना हो जाएगा? तीस। अब कह रहा तीन सौ सत्तर मीटर, तीन सौ सत्तर मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार करने में रेलगाड़ी कितना समय लेगी? अब रेलगाड़ी की लंबाई कितना है? 150। अब 370 को पार करेगी तो यानी समय बराबर टोटल दूरी कितनी हो जाएगी? 150 में 370 जोड़ देंगे फ्रेंड्स कितना हो जाएगा? जीरो सात पाँच बारह, बारह की दो हासिल लाइन एक तीन एक चार एक पाँच, यानी कितना हो जाएगा? 520 बटे कितना हो जाएगा? पैंसठ बटे तीन हो जाएगा कि नहीं? तो आप लोग कहेंगे हाँ बिल्कुल सर हो जाएगा। इसको पाँच से काट देते हैं तो तेरह पचे पैंसठ, ये तेरह हो जाएगा। इसको पाँच से काट देते हैं तो पाँच इक्यानवे पाँच जीरो एक सौ चार। अब तेरह से काटेंगे तेरह अट्ठे एक सौ चार, ये तीन ऊपर चला जाएगा, कितना हो जाएगा? आठ त्रिक का चौबीस, यानी कितना हो जाएगा फ्रेंड्स आप लोगों का चौबीस सेकंड ही इस क्वेश्चन का क्या होगा? राइट आंसर होगा, यानी डी ऑप्शन ही क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। कौन सा हो जाएगा फ्रेंड्स? डी ऑप्शन ही इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। कौन सा होगा? डी। देखिए फ्रेंड्स ये ऐसा क्वेश्चन है जहां डबल केस बन रहा है, इस बात का ध्यान देना। तो सबसे पहले आप क्वेश्चन में देखा करिए क्या पूछा है, लिख लो। जैसे समय पूछा था तो मैंने लिख लिया time is equal distance upon speed. इसका मतलब कहीं ना कहीं डिस्टेंस है लेकिन मुझे स्पीड चाहिए, तो सबसे पहले मैंने स्पीड निकाला एक कॉन्सेप्ट से, दूसरे वाले कॉन्सेप्ट मैंने कैलकुलेट कर दिया, कितना आ गया? चौबीस सेकेंड। हाँ बहुत सारे बच्चे बता रहे हैं डी इज राइट आंसर. चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे अगला क्वेश्चन ध्यान समझते हैं कि क्या है।
चलिए अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है 150 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी अपनी दिशा में आ रही 100 मीटर लंबी रेलगाड़ी को 10 सेकंड में पार कर जाती है। यदि पहली रेलगाड़ी की चाल आपसे कह रहा है कि 100 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो आपसे कह रहा है दूसरी रेलगाड़ी की चाल क्या है। चलिए ये भी सवाल बड़ा ही ज़बरदस्त और बेहतरीन है, तो इस क्वेश्चन को आप सभी लोग ज़बरदस्त और बेहतरीन तरीके से बनाइए। हाँ, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा आप लोग ज़बरदस्त और बेहतरीन तरीके से कमेंट करके बताइएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, दोनों सेम ही दिशा में जा रही हैं, इस बात का ध्यान देना। देखिए हमने आपसे क्या कहा था फ्रेंड्स, एक बात का हमेशा ध्यान देना। आपसे क्या कह रहा, पहली रेलगाड़ी की चाल, देखिए चाल बराबर होता क्या है, चाल पूछा है स्पीड, चाल बराबर क्या होता है फ्रेंड्स, स्पीड बराबर डिस्टेंस अपान टाइम, चाल बराबर दूरी बटे समय। अब यहाँ ध्यान समझिएगा, एक तो आपको 100 किलोमीटर किलोमीटर पर आवर दिया है, दूसरे की स्पीड नहीं पता है तो प्लस एस टू। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, हमने आपसे कहा था अपनी रेलगाड़ी अपनी लंबाई के योगफल के बराबर यहाँ पे पार करेगी, तो इसका मतलब 150 में 100 जोड़ देंगे कितना हो जाएगा 250, और बटे कितना हो जाएगा फ्रेंड्स आप सभी लोगों का यहाँ पे 10 हो जाएगा कि नहीं, तो आप लोग कहेंगे हाँ बिल्कुल सर यहाँ पे हो जाएगा। क्लियर है। अब यहाँ पे ध्यान समझिएगा फ्रेंड्स आप लोग कैसे करेंगे। अब यहाँ पे आपको ध्यान समझना है फ्रेंड्स, इसको अगर मैं कैंसिल आउट कर देता हूँ यहाँ से, तो एक जीरो से एक जीरो आप सभी लोगों का यहाँ पे हो जाएगा कैंसिल। अब देखिए फ्रेंड्स, ये किलोमीटर पर आवर में है, ये मीटर पर सेकंड में है, तो यहाँ पाँच बटे अठारह से मल्टीप्लाई भी आपको करना पड़ेगा। तो पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे, यहाँ पाँच से काटेंगे तो कितना हो जाएगा पचम पच्चीस, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ से हो जाएगा हंड्रेड प्लस का एस टू इज इक्वल कितना हो जाएगा फ्रेंड्स नब्बे, यही हो जाएगा। एस टू बराबर देखिए फ्रेंड्स कितना हो जाएगा, यहाँ से एस टू बराबर, यहाँ से एस टू बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स थोड़ा सा सेम डायरेक्शन में जा रही हैं, अच्छा अप, अपनी ही दिशा में आ रही हैं, इस बात का ध्यान देना फ्रेंड्स। यहाँ क्या हो जाएगा माइनस, थोड़ा सा ध्यान देंगे यहाँ पे माइनस हो जाएगा। क्लियर है, यहाँ पे माइनस होगा, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। तो यानी S2 बराबर यहाँ से कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, S2 उधर जाएगा नब्बे इधर आएगा, कितना हो जाएगा दस किलोमीटर पर आवर। क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, कितना हो जाएगा टेन किलोमीटर पर आवर होगा, यानी ए ऑप्शन ही इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। चलिए कितने लोगों का ए आया, इस क्वेश्चन का आंसर ए ऑप्शन होगा।
हाँ, ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। चलिए हाँ, अब बच्चे बता रहे हैं ए ऑप्शन, थोड़ा सा कैलकुलेशन आप लोग भी चेक कर लिया करिए, हो सकता है वाई मिस्टेक रॉन्ग भी हो सकता है, लेकिन सही है टेन किलोमीटर होगा। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन ध्यान समझेंगे कि क्या है। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा फ्रेंड्स, साठ मीटर लंबी एक रेलगाड़ी बयालीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से अपने समान दिशा में चौरासी मीटर कह रहा है लंबी अन्य रेलगाड़ी जो तीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है उसे कितने समय में पार कर लेगी, ये आपसे पूछा गया है। तो ये भी क्वेश्चन बड़ा ही ज़बरदस्त और बेहतरीन है। चलिए इस क्वेश्चन को आप लोग करेंगे, बताएंगे कि इसका आंसर क्या होगा। देखिए जो बच्चे सार ट्रिक ढूंढ रहे हैं ये सब सार ट्रिक ही है, जब तक आपका कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर होगा इस बात का ध्यान देना, आप क्वेश्चन नहीं कर पाएंगे। मैंने आपको जितने भी सार ट्रिक हैं स्टार्टिंग में फुल कॉन्सेप्ट मैं बता चुका हूं। चलिए हाँ, इस क्वेश्चन को करेंगे कि साठ मीटर लंबी एक रेलगाड़ी बयालीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से अपने समान दिशा में चौरासी मीटर लंबी अन्य रेलगाड़ी जो तीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है उसे कितने समय में पार करेगी। हाँ चलिए अब ध्यान समझेंगे, यहाँ पे समय पूछा है, सेम उसी टाइप का क्वेश्चन मैं करवा चुका हूँ, तो इसका आंसर जल्दी जल्दी आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे कि इसका आंसर क्या होगा। देखिए समय बराबर क्या होता है फ्रेंड्स, दूरी बटे चाल, यही होता है। इस बात का ध्यान देना, थोड़ा सा आप लोग सेंस लगाया करिए। अब यहाँ पे ध्यान समझिएगा, अब कितने समय में और सेम ही डायरेक्शन में जा रही हैं, इस बात का ध्यान देना फ्रेंड। जब सेम डायरेक्शन में जाएंगे तो माइनस हो जाएगा, साठ और चौरासी को जोड़ देंगे कितना हो जाएगा, चार आठ छः चौदह यानी एक सौ चौंसठ। देखिए फ्रेंड साठ मीटर और चौरासी मीटर को जोड़ देंगे कितना हो जाएगा, चार आठ छः चौदह, आठ छः चौदह यानी एक सौ चौवालीस, सॉरी कितना हो जाएगा एक सौ चौवालीस हो जाएगा। क्लियर है, जोड़ देंगे चार आठ छः चौदह एक सौ चौवालीस, दोनों सेम ही डायरेक्शन में जा रही हैं, तो इसका मतलब यहाँ से बयालीस और तीस के बीच का डिफरेंस लेंगे बारह किलोमीटर पर आवर है, मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे कितना हो जाएगा पाँच बटे यहाँ पे अठारह हो जाएगा। बारह से काटेंगे फ्रेंड्स, बारह ब्रह्म में एक सौ चौवालीस, अठारह ऊपर चला जाएगा, तो यानी कितना हो जाएगा बारह गुणे अठारह और बटे कितना हो जाएगा आप सभी लोगों का पाँच, पाँच से इसको काट देंगे कितना हो जाएगा पाँच दूनी दस, यही हो जाएगा पाँच चौके बीस, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे फ्रेंड्स, कितना हो जाएगा अठारह चौके बहत्तर, बहत्तर की दो सात, कितना हो जाएगा अठारह दूनी छत्तीस, छत्तीस चार चालीस, तीन तिरालीस, यानी कितना हो जाएगा forty three point two second. कौन सा ऑप्शन दिख रहा है? सी ऑप्शन ही क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। 43.2 जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। क्लियर है, 2 सेकेंड। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी हमने आपको कॉन्सेप्ट बताया था कि जब एक ही दिशा में जाएंगे तो रेलगाड़ी जो है अपनी लंबाई के बराबर पार करेगी। तो इसका मतलब साठ चौरासी एक सौ चौवालीस दोनों के बीच का डिफरेंस लेंगे, सेम डायरेक्शन में जा रहा है, किलोमीटर पर आवर में मीटर प्रति मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करके जल्दी से कैलकुलेट करिए, विद इन सेकंड में आंसर आएगा, विद इन सेकंड में। हाँ चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ, अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। अगला क्वेश्चन आप सभी लोगों से यहाँ पे क्या कह रहा है, देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पे शुरू हो जाता है आप लोगों का जो है Boat & Stream. अब ध्यान समझिएगा, एक एक कॉन्सेप्ट को आपको ध्यान से समझना है फ्रेंड्स, एक एक कॉन्सेप्ट को ध्यान समझना है। Boat & Stream यानी आप सभी लोगों का क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, नाव और धारा। हम पढ़ने वाले हैं फ्रेंड्स नाव और धारा, बड़ा ही ज़बरदस्त और बेहतरीन टॉपिक है, इस बात का ध्यान देना। क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, नाव और धारा यहाँ पे हम लोग पढ़ने वाले हैं। चलिए आप सभी लोगों का देखिए, जो बच्चे शुरू से वीडियो को नहीं देखे हैं जाके देखिएगा, हर एक कॉन्सेप्ट आप बनाइएगा, जितना क्वेश्चन कराया इसी को अगर ढंग से कर लेंगे तो इससे बाहर आपके एग्जाम में नहीं जाएगा। चलिए अब ध्यान समझिएगा, स्थिर पानी में नाव की चाल को हमने यहाँ पे कितना मान रखा है, एक्स किलोमीटर पर आवर। देखिए फ्रेंड्स, आप मानने के लिए कुछ भी मान सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे मान लिया है कि speed of boat in still water क्या हो जाएगा, एक्स किलोमीटर पर आवर। धारा की चाल यानी स्पीड ऑफ करंट को देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे कितना मान रखा है, वाई किलोमीटर पर आवर। ध्यान से समझते चलिएगा फ्रेंड्स, ये भी बड़ा ही कॉन्सेप्चुअल टॉपिक है, अगर कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं रहेगा तो फिर क्वेश्चन को आप लोग बना नहीं पाओगे। ध्यान देना, धारा की चाल स्पीड ऑफ करंट को मैंने कितना मान लिया है, वाई किलोमीटर पर आवर। एक बात हमेशा ध्यान देना फ्रेंड्स, जो नाव की चाल होगी वो धारा की चाल से हमेशा ग्रेटर देन होगी, ये भी बात अपने दिमाग में रखना है, क्योंकि फ्रेंड्स अगर धारा की चाल ज़्यादा हो जाएगी तो नाव पानी में बह जाएगी, फिर इस टॉपिक का अस्तित्व ही खत्म हो जाएगा, इस बात का ध्यान देना। चलिए अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स क्या हो जाएगा, x is greater than क्या हो जाएगा, y हो जाएगा। क्लियर है। अब देखिए फ्रेंड्स अगला कॉन्सेप्ट समझिए, धारा की दिशा में नाव की चाल, जिसको हम बोलते हैं फ्रेंड्स डाउन स्ट्रीम। क्या बोलते हैं फ्रेंड्स, डाउन स्ट्रीम, जिसे देखिए फ्रेंड्स मैं डी से डिनोट करूंगा। किससे डिनोट करूंगा फ्रेंड्स, कैपिटल डी से मैं डिनोट करने वाला हूं यहां से। और डी बराबर आप सभी लोगों का ऐसा समझिए कि देखिए फ्रेंड्स ये आप लोगों की एक नाव है, आप सभी लोगों की देखिए फ्रेंड्स ये क्या है, एक नाव है जिसको देखिए फ्रेंड्स पानी में उतार दिया गया। ये आप लोगों की पानी है, ये आप लोगों का क्या है, पानी है। मैंने नाव की चाल को देखिए फ्रेंड्स कितना मान रखा है, एक्स किलोमीटर पर आवर, यही मान रखा है। और धारा की चाल को मैंने कितना मान रखा है फ्रेंड्स, वाई किलोमीटर पर आवर यहाँ पे मान रखा है। यानी इस धारा की दिशा में ही नाव बह रही है, नाव की चाल को एक्स किलोमीटर, धारा की चाल को वाई किलोमीटर। तो यहाँ से डाउन स्ट्रीम डी बराबर, जिसको मैं डी से डिनोट करूंगा फ्रेंड्स, डी बराबर हो जाएगा आप लोगों का x plus y kilometre per hour. थोड़ा सा ध्यान देना फ्रेंड्स, ये रेलगाड़ी से थोड़ा सा अपोजिट है, क्योंकि वहां पे जब फ्रेंड्स हम सभी लोग सेम में जाते हैं तो माइनस होता है, लेकिन यहाँ सेम में जाएंगे तो प्लस होगा। इस बात का ध्यान देना। उसका रीजन यही है कि फ्रेंड्स जब पानी में नाव उतारी जाएगी तो धारा की दिशा में कहीं ना कहीं स्पीड बढ़ेगी, इस बात का ध्यान देना। तो इसका मतलब धारा की दिशा में नाव की चाल डी बराबर हो जाएगा x plus y kilometre per hour. और धारा के विपरीत दिशा में नाव की चाल, ऐसा समझिए कि फ्रेंड देखिए मान लीजिए धारा आप लोगों की इधर बह रही है, आपने इसमें नाव को उतार दिया, यहाँ पे ये नाव आपकी उतार दी गई, इस बात का ध्यान देना, ये आप लोगों की नाव है। अब देखिए फ्रेंड्स धारा इधर बह रही है वाई किलोमीटर पर आवर की चाल से, और उसके बाद देखिए फ्रेंड्स आप लोगों की जो नाव है इधर जा रही है एक्स किलोमीटर पर आवर की चाल से यहाँ पे जा रही है। तो इसका मतलब देखिए नाव उधर जा रही है, धारा इधर आ रही है, तो धारा की दिशा में विपरीत की चाल, यानी इसको हम अप स्ट्रीम बोलते हैं। क्या बोलते हैं फ्रेंड्स, अप स्ट्रीम बोलते हैं। तो इसका मतलब यहाँ से इसको यू से डिनोट करूंगा, यू बराबर हो जाएगा x minus y kilometre per hour. कितना हो जाएगा friends, x minus y kilometre per hour यहां से हो जाएगा। क्लियर है, यहां तक चीजें क्लियर हो गई कि नहीं? आप सभी लोगों को अभी मैं कॉन्सेप्ट ही केवल बता रहा हूं, ध्यान समझते चलिए। चलिए एक बार आप सभी लोग, हाँ u बराबर कितना, यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हैं कि मैंने कॉन्सेप्ट बता दिया। अब थोड़ा सा ध्यान समझना है एक बात को। अब देखिए फ्रेंड्स थोड़ा सा यहाँ पे एक बात आपको और ध्यान से समझना है। मैं एक चीज और आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। अभी अभी हमने आपसे क्या बताया फ्रेंड्स, d बराबर क्या होता है, x प्लस वाई। ध्यान समझिएगा फ्रेंड्स हर एक कॉन्सेप्ट को। और u बराबर हमने क्या बताया, x माइनस का y, ये बताया। एक बात हमेशा ध्यान देना फ्रेंड, डाउन स्ट्रीम के स्पीड हमेशा अप स्ट्रीम के स्पीड से ज़्यादा होगी, हमेशा ध्यान देना। D is greater than क्या हो जाएगा, u हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स इन दोनों इक्वेशन को एक बार जोड़ दीजिए, एक बार ऐड कर दीजिए। एक बार ऐड करेंगे तो देखिए फ्रेंड्स y से y कैंसिल हो जाएगा, तो यानी यहाँ से हो जाएगा d प्लस यू बराबर कितना हो जाएगा टू एक्स, या ये कह लीजिए इज इम्प्लाइज दैट हो जाएगा फ्रेंड्स x बराबर क्या हो जाएगा d plus u by two हो जाएगा कि नहीं? तो आप लोग कहेंगे हाँ बिल्कुल सर हो जाएगा। जब कभी भी आपसे फ्रेंड्स स्थिर पानी में नाव की चाल पूछा जाएगा d plus u by two, यानी डायरेक्ट मैं आपको बताने वाला हूं कि हर एक क्वेश्चन विद इन सेकेंड में उड़ाएंगे, बस कॉन्सेप्ट को अपने दिमाग में सेट रखना है। चलिए हाँ, उसके बाद अगर हम इसी को एक बार सब्ट्रैक्ट कर दें, इसी को एक बार मैं अगर सब्ट्रैक्ट कर देता हूं तो फ्रेंड्स यहाँ से y बराबर हो जाएगा, इसी को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो घटाएंगे तो y से y कैंसिल हो जाएगा, तो हो जाएगा d माइनस का u बाई टू। ये भी कॉन्सेप्ट आपको अपने दिमाग में सेट रखना है, यानी जब कभी भी आपसे धारा की चाल पूछा जाएगा तो फ्रेंड्स y बराबर d minus u by two कर देंगे, डायरेक्ट आपका आंसर आएगा। अभी मैं क्वेश्चन के माध्यम से सिखाने वाला हूं कि डायरेक्ट आप लोगों का एग्जाम में आंसर कैसे आएगा। चलिए, आप सभी लोगों को कॉन्सेप्ट बेहतर तरीके समझ में आ गया हो तो एक बार आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। चलिए, आप सभी लोग एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि चीज़ें बेहतर तरीके से क्लियर हो गई कि नहीं। एक बार आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। एक बार आप लोग कमेंट, हाँ यस सर क्लियर है, सभी लोग एक ज़बरदस्त तरीके से कमेंट करेंगे। हाँ चलिए, चीज़ें अगर बेहतर तरीके समझ में आ गई हैं, अब देखिए क्वेश्चन आप लोग खुद ही देखते ही बना लेंगे। अभी मैं आपको दिखाने वाला हूं कि मुझे बहुत ज़्यादा आप कुछ करना नहीं है, आप लोग क्वेश्चन को खुद कर लेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन कह रहा है, एक नाव धारा की दिशा में 60 किलोमीटर की दूरी तीन घंटे में तय करती है, और आपसे कह रहा है जबकि धारा के विपरीत दिशा में 48 किलोमीटर की दूरी 6 घंटे में तय करती है, तो शांत जल में नाव की चाल एवं धारा की चाल बताइए। अब देखिए फ्रेंड्स, ये भी क्वेश्चन बड़ा ही ज़बरदस्त और बेहतरीन है, इस बात का ध्यान देना, बड़ा ही बेहतरीन सवाल है और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इस बात का ध्यान देना। अब देखिए फ्रेंड्स कैसे करेंगे, अब ध्यान समझिएगा, अब इस सारे क्वेश्चन आप खुद ही बना लेंगे। अब देखिए फ्रेंड, नाव धारा की दिशा में, यानी जिसको मैंने कहा था डी से डिनोट करेंगे डाउन स्ट्रीम। सबसे पहले स्पीड निकालेंगे तो कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, साठ बटे तीन हो जाएगा। स्पीड निकालेंगे तो यानी स्पीड बराबर क्या हो जाएगा, डिस्टेंस अपान टाइम, यानी तीन दूनी छः, यानी स्पीड कितनी आ गई फ्रेंड्स, बीस किलोमीटर पर आवर धारा की दिशा में चाल, यानी डाउन स्ट्रीम। और जबकि धारा के विपरीत दिशा यानी अप स्ट्रीम कितना जा रहा है फ्रेंड्स, 48 किलोमीटर 6 घंटे में जा रहा है, यानी छः अठे अड़तालीस, यानी कितना हो जाएगा 8 किलोमीटर पर आवर यहां से हो जाएगा। अब आपसे कह रहा फ्रेंड्स, शांत जल में नाव की चाल और धारा की चाल बताइए। अभी अभी हमने कहा था फ्रेंड्स, शांत जल में नाव की चाल यानी x बराबर कैसे निकालेंगे, इन दोनों को जोड़ के आधा कर देंगे, 20 और 8 को जोड़ देंगे कितना हो जाएगा 28, 28 का आधा कर देंगे कितना हो जाएगा फ्रेंड 14 किलोमीटर पर आवर x बराबर हो जाएगा। धारा की चाल y बराबर बात करते हैं तो हमने कहा था friends d minus u by two कर देंगे, 20 में से 8 जाएगा 12 और 12 का आधा कर देंगे, हाफ कर देंगे, कितना हो जाएगा 6 किलोमीटर पर आवर क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। 14 और 6, 14 और 6 आपका कहाँ दिख रहा है फ्रेंड्स, डी ऑप्शन ही क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा फ्रेंड्स, डी ऑप्शन। हाँ चलिए डी ऑप्शन ही क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन यहाँ ध्यान समझेंगे। हाँ डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन ध्यान से समझेंगे कि आप लोगों से क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, कह रहा है धारा की दिशा में एक नाव की चाल कह रहा है 16 किलोमीटर प्रति घंटा है, जबकि धारा के विपरीत दिशा में नाव की चाल 10 किलोमीटर प्रति घंटा हो तो नाव की चाल एवं धारा की चाल बताइए। अब इस क्वेश्चन को आप लोग देखते ही फ्रेंड्स कर लेंगे। अभी जो मैंने कॉन्सेप्ट बताया, जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए कि इसका आंसर क्या होगा। इस ऐसे क्वेश्चन में आपको पेन उठाने की आवश्यकता नहीं है, जो मैंने अभी आप लोगों को शानदार तरीके से कॉन्सेप्ट बताया है। हाँ प्रिंस चौधरी डी, अनिकेत डी, सभी बच्चे डी बता रहे हैं। हाँ चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, यूपी भैया डी। चलिए आगे बढ़ेंगे। अब यहाँ पे ध्यान समझिएगा। अब देखिए फ्रेंड्स डायरेक्ट कर लेंगे, आपसे कह रहा नाव की चाल एवं धारा की चाल x बराबर, अभी हमने कहा दे, देखिए धारा की दिशा में डाउन स्ट्रीम आपको कितना दिया है, d बराबर 16 किलोमीटर पर आवर। विपरीत दिशा यानी अप स्ट्रीम आपको कितना दिया है, कितना दिया है फ्रेंड्स आप लोगों को u बराबर 10 किलोमीटर पर आवर। दोनों को जोड़ देंगे फ्रेंड्स, x बराबर कितना हो जाएगा 16 में 10 ऐड करेंगे 26, 26 का हाफ कर देंगे कितना हो जाएगा 13, और 13 एक ही ऑप्शन में दिख रहा है, ए वाला ही इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। बाकी आपको देखिए फ्रेंड्स इसी तरीके से करना है, आपको बाकी धारा की चाल निकालने की जरूरत नहीं है। अगर धारा की चाल भी निकालना चाहते हैं तो y बराबर 16 में से 10 जाएगा 6 और 6 का आधा कर देंगे कितना हो जाएगा 3। यानी ऐसे क्वेश्चन फ्रेंड्स आप ओरल लगा लेंगे, बस कॉन्सेप्ट मैंने जो बताया है अगर क्लियर रहेगा तो ओरल लगाएंगे। हाँ बहुत सारे बच्चे बता रहे हैं कौन सा हो जाएगा इस क्वेश्चन का answer, A option, A option ही इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए फ्रेंड्स आप लोगों से अगला क्वेश्चन आप लोगों से क्या कह रहा है यहाँ पे, ये भी क्वेश्चन कह रहा है केवट 6 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से डाउन स्ट्रीम और 2 किलोमीटर अप स्ट्रीम तैर सकता है, तो स्थिर जल में केवट की गति तथा धारा की गति ज्ञात कीजिए। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या, सेम उसी टाइप का सवाल है फ्रेंड्स। इस क्वेश्चन को आप लोग आसानी से कर लेंगे, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा फ्रेंड्स और आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि इसका आंसर क्या होगा। इस टाइप का सवाल देखिए फ्रेंड्स मैं करा चुका हूं, तो इसका आंसर क्या होगा आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि इसका आंसर क्या होगा। चलिए हाँ आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ।
चलिए अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा फ्रेंड्स, एक नदी में धारा का वेग दो किलोमीटर प्रति घंटा है, इस नदी में एक नाविक धारा के विपरीत कह रहा बीस किलोमीटर जाने में तथा वापस उसी बिंदु तक आने में कुल एक सौ दस मिनट लेता है, शांत जल में नाविक का वेग क्या है? तो ये आपसे पूछा गया है। तो अब ध्यान समझिएगा, जाने में यानी डाउन स्ट्रीम जा रहा है, अप स्ट्रीम आ रहा है। अब देखिए धारा का वेग दो किलोमीटर प्रति घंटा है, इस नदी में एक नाविक धारा के विपरीत जो है कितना जा रहा है फ्रेंड्स, बीस किलोमीटर जा रहा है। तो अब देखिए फ्रेंड्स जितना जा रहा उतना ही आएगा भी, इस बात का ध्यान देना। तो अब मैं आपको बताने वाला हूं कि इस क्वेश्चन को आप लोग कैसे करेंगे। देखिए आपसे पूछा है कि समय, वेग पूछा है स्पीड। देखिए फ्रेंड चाल बराबर दूरी बटे समय होता है, यानी यहाँ समय दिया है तो दूरी बटे चाल कर दीजिए। अब इसका मतलब यहाँ से कितना हो जाएगा, हमने मान लिया नाविक धारा के विपरीत 20 किलोमीटर जाने में वापस, यानी वापस उसी में आ रहा है, तो 20 किलोमीटर जाने यानी डाउन स्ट्रीम, डाउन स्ट्रीम आप लोगों का कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, यक्स प्लस का क्या हो जाएगा टू हो जाएगा कि नहीं? आप लोग कहेंगे हाँ बिल्कुल सर, और प्लस। अब यहाँ से देखिए फ्रेंड्स आप सभी लोगों का कितना हो जाएगा, यहाँ से 20 किलोमीटर धारा के विपरीत, यानी कितना हो जाएगा friends x minus two is equal एक सौ दस मिनट लग रहा है। कितना लग रहा है, एक सौ दस मिनट। अगर इसको मैं घंटे में कन्वर्ट कर दूं कितना हो जाएगा साठ। अब बहुत सारे बच्चे यहाँ पे इसको क्या करेंगे, उस तरीके से करेंगे। तो अब यहाँ पे एक सौ दस बटे साठ का मतलब यही हो जाएगा, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा। क्लियर है? इसका मतलब मैंने इसको आवर में कन्वर्ट कर दिया है, इस बात का ध्यान देना। अब यहाँ से आप लोग लेंगे फ्रेंड्स ऑप्शन का सहारा, किसका लेंगे, ऑप्शन का सहारा। जो ऑप्शन ग्यारह बटे छः सेटिस्फाइड करेगा वही ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। तो चलिए फ्रेंड्स इसका आंसर क्या होगा, अगर मैं तेईस लेता हूं तो यानी कितना हो जाएगा बीस बटे तेईस दो कितना हो जाएगा पच्चीस, और प्लस यहाँ पे कितना हो जाएगा बीस, तेईस में से दो घटाता हूं तो कितना हो जाएगा इक्कीस। क्लियर है? तो क्या ग्यारह बटे छः आएगा? बिल्कुल नहीं आएगा। अब यहाँ पे ऐसे ही ऑप्शन को आप रख के चेक कर सकते हैं, तो ऐसे ही रखते हुए चले जाइएगा, कितना हो जाएगा आप लोग चेक कर लीजिएगा फ्रेंड्स। अगर मैं बीस रखता हूँ तो बीस बटे कितना हो जाएगा बाईस, बीस बटे कितना हो जाएगा बाईस, प्लस कितना हो जाएगा बीस में से बीस बटे अठारह, यही हो जाएगा। अब इसको दो से काटेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ से दस बटे कितना हो जाएगा ग्यारह, दो से काटेंगे नौ, यहाँ कितना हो जाएगा फ्रेंड्स दस। इसका मतलब ये भी नहीं होगा, बाईस रखेंगे। इसी तरीके से आप लोग फ्रेंड्स चेक करके बताइए जल्दी से आंसर क्या होगा। ऑप्शन का सहारा लेंगे यहाँ पे। हाँ बहुत सारे बच्चे बाईस बता रहे हैं, बाईस पे सेटिस्फाइड कर रहा है। तो चलिए फिर यानी आप सभी लोगों का थोड़ा सा ध्यान देना यहाँ पे, चलिए कोई दिक्कत नहीं है, बी ऑप्शन हो जाएगा 22 किलोमीटर पर आवर। अब इसको देखिए फ्रेंड्स, इसका एक ही तरीका है, कोई बच्चे यहाँ एलसीएम लेगा तो फिर कैलकुलेशन बड़ा लेंदी हो जाएगा, इस बात का ध्यान देना।
हाँ चलिए अब इसको आप लोग कैलकुलेट कर लेंगे, आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स आप लोगों से क्या कह रहा है यहाँ पे। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि एक स्टीमर धारा के विपरीत दिशा में तीन घंटे में बहत्तर किलोमीटर जाता है। यदि धारा की रफ्तार आपसे कह रहा है कि तीन किलोमीटर प्रति घंटा है तो शांत जल में स्टीमर की चाल क्या होगी। अब ध्यान समझिएगा फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को आप लोग कैसे करेंगे। कह रहा है एक स्टीमर धारा के विपरीत यानी अप स्ट्रीम आपसे कह रहा फ्रेंड्स 72 किलोमीटर थ्री आवर में जा रही है, तो तीन से भाग कर देंगे कितनी बार चला जाएगा यहाँ से, चौबीस तिया बहत्तर यानी चौबीस किलोमीटर पर आवर यहाँ पे आ गया। यदि धारा की रफ्तार, धारा की रफ्तार यानी y बराबर आपको कितना दिया है फ्रेंड्स, थ्री किलोमीटर पर आवर दिया है, तो आपसे कह रहा शांत जल में स्टीमर की चाल यानी x बराबर क्या हो जाएगा, x बराबर आपसे पूछा गया है। अभी देखिए फ्रेंड्स आप डायरेक्ट लगा सकते हैं, यहाँ से आपको कितना हो जाएगा आप सभी लोगों का चौबीस तीन सत्ताईस किलोमीटर पर आवर ही इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। बाकी अभी आप लोगों को हमने एक कॉन्सेप्ट सिखाया था कि u बराबर क्या होता है friends, up stream x minus का y, बताया था कि नहीं। आप लोग कहेंगे हाँ बिल्कुल सर, u बराबर चौबीस रख देंगे इज इक्वल x चाहिए माइनस का तीन, माइनस तीन इधर ट्रांसफर करेंगे तो चौबीस तीन कितना हो जाएगा यानी x बराबर कितना हो जाएगा यहाँ से सत्ताईस आ जाएगा। कितना हो जाएगा फ्रेंड ट्वेंटी सेवन आएगा, यानी ए ऑप्शन ही क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। हाँ चलिए बहुत सारे बच्चे बता रहे हैं इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। तो चलिए फ्रेंड्स बात चीज़ें बेहतर तरीके से यहाँ पे क्लियर हो गई होंगी। हम आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन ध्यान से समझेंगे कि आपसे क्या कह रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ हो गए आपका सेशन हो गया आपका कंप्लीट, ठीक है। तो आपका सेशन कंप्लीट हो गया। जिन बच्चों को चीज़ें कम समझ में आई हैं वो लोग ज़रूर जाके वीडियो को दोबारा देखिएगा। मैंने हर एक कॉन्सेप्ट को बहुत बेहतरीन और शानदार तरीके से क्लियर कर रखा है। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है, आप लोग यहाँ पे पढ़ लिए, अब खुद से प्रैक्टिस करिएगा। देखिए फ्रेंड्स, अगर जब तक आप खुद से चीज़ों को प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक चीज़ें बेहतर नहीं होंगी। जितना आप खुद से प्रैक्टिस करेंगे उतना ही ज़्यादा चीज़ें आप लोगों के लिए बेहतर होंगी। तो चलिए आज के लिए सेशन को हम लोग इतना ही रखेंगे। आप सभी लोग वीडियो को जरूर लाइक कर दिया करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी। Thank you, all the best.